गुड मॉर्निंग पेपर 11 प्लांट डवलप्मेंट एंड रिप्रोडक्शन जुनिट सेगिंड के अंतगरत वूड डवलप्मेंट इन रिलेशन टू एंवाइरॉनमेंटल फैक्टर्स के बारे में हम आज स्टुड़ी करेंगे कि यह टोपिक लंबा है इसलिए इसको दो भागों में बाट करके हम अध्यन करेंगे पहले भाग में हम वूड क्या होती है वूड किन किन सेल्स का बना होता है और वातारुनियों प्रस्तियों के अधार पर वूड किस प्रकार से बनती है यह हम स्टुड़ी करेंगे दितिये पार्ट में डेंड्रो क्रोनलोजी रिंग पॉरस डिफ्यूस पॉरस वूड क्या होती है सेप वूड, हार्ट वूड, साप्ट वूड, हार्ड वूड, टाइलोसेस, आधी के बारे में हम अध्यान करेंगे तो आज हम यह जानेंगे कि सेकेंड्री जाइलम को ही हम भूड कहते हैं उच पोधों यानि एंजियो स्पर्म्स और जिम्नो स्पर्म्स इन में सेकेंड्री ग्रोथ पाई जाती है इस्टिल और शेत्र जो इस्टिल जो रिजन है इस्टिल रिजन में सेकेंडरी ग्रोथ के कारण सेकेंडरी जायलम तता सेकेंडरी फ्लोयम बनते हैं यह हम कि बी असी में पड़ चुके हैं सेकेंडरी जायलम तुछ सेकेंडरी फ्लोयम यहां पर जो सेकेंडरी जायलम बना वो कहां बनता है कि अगर हमद्ध दन्हे की बात करें कि तो स्टैम के भीत्र की तुर्प यानि स्टैम के कैंद्री भाग की और सेकेंडरी जायलम का निर्मान होता है तथा तने के परिदिय भाग की और सेकेंडरी फ्लोयम बनता है यहां पर परशन यह है कि इन वूड का डवलप्मेंट एन्वारोन्मेंटल फेक्टर इनको किस प्रकार से प्रभावित करता है तो एन्वारोन्मेंटल फेक्टर वूड डवलप्मेंट को बहुत अधिक प्रभावित करता है इस अगर एसा कुशन आ जाता है तो इसमें सबसे पहला वूड के बारें बताओ फिर इसके बारें बताओ कि वातावरण वातावरण के आधार पर यह जो वूड है वो किस प्रक प्रक्तन होता है उससे वूड काफि प्रभावित होती है और जब हम बात करते हैं समर के अंदर तो समर के समय के अधिक सक्री हो जाती है केंबियम की सक्रिता बढ़ जाती है जिससे से सेकेंडरी जायलम का जो रिशय है वो भी अधिक मात्रा में बनेगा और इस तरह की जो वूड बनेगी उससे हम कहेंगे स्प्रिंग वूड और अर्ली वूड दूसरी और जब हम विंटर की बात करते हैं विंटर में केंबियम की एक्टिविटी कम हो जाती है और कम होने के कारण सेकेंडरी जायलम का जो रिशयो है वह कम मात्रा में बनेगा अधाथ वह बहुती कम वूड बनाएगा और एसी वूड को हम कहते हैं ओटम वूड लेट वूड और विंटर वूड अभी हम इसके बारे में बहुत यदिक डिटेल में बात करेंगे तो यहां पर खेने का अर्थ है कि ऐसा कुशन आ जाता है तो आप वूड के बारे में बताओ फिर यह जो मैंने बताया अभी कि ओटम वूड है और स्प्रिंग वूड है इन दोनों वूड को मिला करके एक एक रिंग बनती है उस रिंग को हम कहते हैं क्रोथ रिंग दोनों क बोला करके दोनों सीजन की वूड को मिला करके एक वर्समें दो सीजन ऊता है तो दोनों वूड को मिला करके वो इक्वैल किसके है एन्वल रिंग ऐख और उदी की इक ग्रथ रिंग यानि एक वर्समें ने हो फिस्टकर अधिक जो बनी को जहां पर विंटर भी अस्पष्ठ हो और समर भी अस्पष्ठ हो तो इस प्रकार का वातरणी प्रिवतन कहां अधीक असपष्ठ होगा वह होगा टैम्पिरेट रीजन के अन्तरक्रत जैसे हिमालिये शेत्र है तो वहां पर दोनों जो वातरों परिवर्तन की बात करता है जहां से ने परिविर्तन होता ही नहीं है जो यूर मैंने जो यूनिफोम है है कौनसी वूड लेट है वो उसका डिफेरेंटेशन नहीं कर पाएंगे अत्हात कहना का रती है कि वहां पर ऐन्मल रिंग अस्पष्ठ नहीं होते हैं घ्रोध रिंग अश्पष्ठ नहीं होती है हम पैचान नहीं पाएंगे कि कौन सी मुड औंड है कौन सीवूड समर तो इस परकार का वात्रवनी परिवर्तन जहां पर परिवर्तन नहीं हूँ तो इस परकार की जो परिस्टिये वह कहां मिलेगी वह मिलेगी अपने ट्रोपिकल रीजन के लिदर ट्रोपिकल रीजन जो है वहां पर वातरवनी परिवर्तन एक जैसा रहता है और टेम्परेट में वातरवनी परिवर्तन बहुत अदिक इस्पेस्ट होता है तो वहां पर ग्रोध रिंग भी इस्पेस्ट होता है तो अभी हम सबसे पहले तो हम वुड की बात कर लेता है तो य सेकेन्डरी जैयलम है कि कभी जैसे अभी मैंने बतायी कि الحuksति नहीं कि पहर सबसें बाहर की और आए और जो अंदर के तने के केंदरी भाग में जो होते हैं उसे हम कहते हैं सेकेंडरी जाइलम तो सेकेंडरी जाइलम भीतर किया और केंदरी भागी और निर्मित होता है और जो सेकेंडरी फ्लोयों में वो तने के परिधिय यानि बाहरी शेत्र की और निर्मित होता है तो वेस्कुलर केम्बियम के द्वारा सेकेंडरी जाहिलम, स्टेम के भीतर की और या पित की और परिवतित होता है। वरक्षों के तनों का अधिकौंग्ष भाग सेकेंडरी जाहिलम द्वारा भर रहता है। सेकेंडरी जाहिलम में विबिन परकार की सेल्स होती है। सेकेंडरी जाहिलम में सेल्स का दो परकार का अरेंजमेंट पाइदाता है। एक अरेंजमेंट होता है एक्षियल और दूसरा होता है रेडियल। इंको हम सिस्टम के नाम से देते हैं, एक्सेल और वर्र्टिकल सिस्टम, रेडियल सिस्टम secondary जाईलम में, एक्सेल सिस्टम में, वेसल्स, ट्रेकिड्स, जाईलम फाइबर्स, और जाईलम परिनकाइमा होते हैं इन सबी को अनुदेदरी अक्ष पादप अंग की अनुदेदरी अक्ष के समांतर होते हैं अनुप्रस्त या अर्य तंतर में मुख्यत रे किरनों के पेरने काइमा होते हैं इन सेल्स का अनुदेदरी अक्ष केंदरी सिलिंडर के समकौन पर होते हैं यह तंत्र सेकेंडरी जाइलम में जाइलम रेज या पित रेज बनाता है। यह सिस्टम प्राइमरी जाइलम में नहीं पाई जाता है। TS में सेकेंडरी जाइलम का अर्ये विन्यास दिखाई जाता है। जाइलम रेशे या वुड फाइबर का अनुपात अधिक होता है। सेकेंडरी जाइलम की वेसल्स वर ट्रेकिट्स प्राइमरी जाइलम की तुलना में कम लंबी लेकिन अधिक डाइमिटर की या अधिक ब्रोड होती है। जाइलम पेरनकाइमा का रेशियो अत्यक्षाकरत कम होता है, सेकेंड जाइलम में इनका डिस्ट्रिबिशन दो प्रकार का पज़ाता है, जाइलम पेरनकाइमा वेसल्स के साथ वैवस्तित रहता है, तब इसे हम पेरा ट्रेकियल पेरनकाइमा कहते हैं, यह आम तरफ मिलता है, डिलोनिक्स रिजिया जिसे गुलमोर केते हैं उनमें मिलता है जाइलम पैरने काईमा का डिस्ट्रिबिशन इर्रेगुलर होता है और यह वैसल्स ट्रैकिड्स वा फाइबर्स के मद्ये इधर उधर बिख्रे हुए दिखाई देते हैं तब इसे एपो ट्रैकियल या यह सामनी परकार का है जाइलम रेज सेकेंडरी जाइलम के शेत्र में उपस्तित रेज को जाइलम रेज कहते हैं यह सेकेंडरी जाइलम का रेडियल सिस्टम बनाती है इनका परिवर्धन केंबियम की रे इनिशल से होता है इनके अनुदेद्री अक्ष तने की अरिय दिशा शऽां।ंब्स में होते हैं इनका मुक्यकार्ज है मोटे तने में जाइलंच में जाइलंच के बाहर परिदिये खेत्थर में इसफित लिविंग सेल्सी की दिशा में याँ वाटर वर फूड का कंडुक्षन करना है जाइलonda प्रकार कि होता है पर्थम परकार की होमो सेलूलर रेज और दिर्थिय परकार की हेटरो सेलूलर रेज होमो सेलूलर रेज जैसे नाम सी पता दल रहा है कि ये एक ही परकार की सेल्स की बनी होती है इसलिए इन्हें होमो सेलूलर रेज क्याता है हेटेरो मतलब दो डिफ्रेंट प्रकार की सेल्स से मिलने से बनती है इसलिए ने हेटेरो सेलूला प्रेज केते हैं अब वातारों नहीं परिवर्तन के कारण पादब के ग्रोथ पिरियड की अवस्थाओं में ग्रोथ रिंग्स बनती है पेरेनियल स्प्लांच के सेकेंडरी जायलम में विभिन मोटाई के कंसेंट्रिक लेयर पाए जाते हैं ये लेयर सेकेंडरी ग्रोथ युक्तने की अनुप्रस्त काट में ग्रोथ रिंग के रूप में अस्पश डिखाई दता है इन्हें एन्वल रिंग्स और ग्रोथ रिंग्स के पने हैं परत्येक रिंग एक वर्दी रिंटू में हुई जाईलम वर्दी को इंगित करता है परत्येक रिंग पादव के केंडरी अक्ष को घेरते विया बनता है एन्वल रिंग्स का बनना केंबियम की सक्रियता पर एन एक्टिविटी पर वातावरणी प्रभाव के अकान होता है स्प्रिंग सीजन में केम्बियम अधिक एक्टिव होती है इसलिए वह अधिक वूड उत्पन करती है ऐसी वूड को हम स्प्रिंग वूड अर्ली वूड और समर वूड कहते हैं विन्टर पिरियड में केम्बियम की एक्टिविटी कम हो जाती है जिससे वूड कम बनती है इस वूड को ओटम वूड लेट वूड या विन्टर वूड कहते हैं वातावरणी परिवर्थन के कारण पादव के growth period की stages में growth rings बनती है वर्धी रिंतु की प्रारम्भी कवस्ता में बना secondary asylum, early wood कहलाता है और वर्धी रिंतु के अंतिम चलण में बना secondary asylum, late wood कहलाता है अर्ली वूड और लेट वूड का डवलप्मेंट वेस्कुलर केम्बियम पर एन्वारोनमेंटल फेक्टर के प्रभाव की करना होता है। टेंप्रेड रिजन में विंटर पिरिड में केम्बियम की सक्रियता बहुत कम हो जाती है। और नई सेल्स नहीं बनती अनुकूल फेवरेबल स्प्रिंग सिजन के आने पर केम्बियम पून अक्टिव होकर डिविजन करना आरम कर देती है। इस समें चेंबियम अधिक अधिक हटी होती है, इसलिए इस सेजन में बने जायलम का अनुपात अधिक होता है। तथा इस चोड़ी गुही का युप्त वैसेल्ज्ट बनती हैं, यह सब्सक्रोड बूरी बूडं कहलाता है। यह वूड हलके भूरे रंकी होती है परतिकूल यानि अनफेवर्व एडवर्स कंडिशन ओटम में केंबिम के सक्रिता करमस कम हो जाती है अत्त दित्यक जायलम का अनुपाद कम होता है यह संक्री गुही का युक्त वेसल्स बनाता है इस वूड को ओटम वूड लेट वूड और विंटर वूड कहते हैं यह वूड गहरे भूरे रंकी होती है इस प्रकार दितियक वर्दी युक्तने में यानि सेकेंडरी ग्रोथ युक्त स्टेम में अस्प्रिंग वा ओटम वूड को इजली ही डिफरेंशेट कर सकते हैं सेकेंडरी ग्रोथ युक्त स्टेम की अनु हैं मैं अंदर की और स्प्रिंग गूड तता बाहर की और ऑटम भूड होती हैं एक वर्ष की सेकेंडि ग्रोथ में एक अधिक चोडा वलय spring, wood का तता दूसरा कम चोड़ा ring और टम-wood का होता है इने ही annual rings कहते हैं और annual rings में ये एक दूसरे से एकांतृत रूप में पाई जाते हैं तो इसके पार शेकिन में हम dendrochronology, ring porous, diffuse porous ये चोटे चोटे टर्मिनोलोजी है वो हम अध्यान करेंगे इस पर कभी छोटे कुशन भी आ सकते हैं और बड़े कुशन्स के अंदर तो जैसा कि यह पूचा गया है कि यह आज का टोपिक जाए वू डवलप्मेंट रिलेशन टू एंवारिमेंटल फैक्टर तो यह पूरे आपको बड़े कुशन्स में यह सारी पॉइंट्स क्या धार पर इनको विश्तरत विगन देना है तो इसका अगला पार्ट जल्दी ही आपको करवाएंगे थैंक्यू